प्राइम डिबेट विच तो अड़ा स्वागत है असी उत्रीम रिका विच ग्लोबल पंजाब अते यूरोप विच संगत तेलेवीजिन दे दर्शका अधावी स्वागत कर देयां जमू विच कठ हुआ अते सांबा जलियां विच दो अत्बादी हमले होईने फिदाइन हमले विच एक थाने अते एक शाणी नू निशाना बनाया गया है एहे हमले उस वेड़े होईने जदो साड़े मुल्क दे परदान मंतरी डॉक्टर मन मोहन सिंग अते परदान मंतरी नवाज शरीव दी मुलाकात न्यू यॉर्क विच होण वाली है इना हमले नार सुरख्या अते अमन दे सवाल जुड़े होईने की इना हमले नू पिशाबर अते नरोबी विच होई हमले दी कड़ी समझे जाए जा इना नू कमांतरी हाला तो तोड़ के पारत विच होई आतबादी हमले दी कड़ी मने आ जाए इहे सवाल एहम ने क्योंकि इस दे दोड़े पारत पाकिस्तान दे रिष्टे टिके होईने कई दिना दी जक्को तकी आते 65 तो बाद प्रिदान मंतरी डॉक्टर मनमुहन सिंग ने दर्टा नाल किया कि उस सयुक्त राश्ते न्यू यॉक वाले इजलास दोरान पाकिस्तान दे प्रिदान मंतरी नवाज शरीफ नाल मुलाकात करन वाले ने उने दे इस बयान बारे सियासी पार्टिया विच बहस हो री सी कि जम्मूः विच अत्वादी हमले हो गए दो फिदाईन हमले विच कठवा जिले दे हीरा नगर थाणे अते सामभा जिले विच शामनी नो निशाना मनाय गया इनना हमला नाल अतवात दा कातक पख जाहर होया है थाने आतेचामने उते हमला करन दा सुनेहां इस पष्टे की ये सरकार उते हमला है इस थना दे हमला लेई शमय दी आपड़ी थाँ एहमिय दे प्रदानमंत्रियां दी मुलाकात तो पहला इना हमलया नो कीवें समझया जाए इस दे एक रूप ता तुरन सामने आया है पाश्पर ने प्रदानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग नो पाकिस्तान दे प्रदानमंत्री नवाज शरीफ नो नाम इलन्ड दी सला देती है प्रदानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग ने इना हमलया नो अमन दे दुश्मन करार देता है उनाने साबत कदमी नाल सारिया समस्यावा दे हल गलबात रही करन दा एहद दोहराया है इता साफ है कि मौझूदा दौर वेश अत्वाद एहम मसला है ये मसला पाकिस्तान दे हवाले नाल ज्यारा पेचीदा हो जानता है पाकिस्तान वेश अत्वादी जथे बंदिया सरगर में अती दूझे पासे इस खिते वीच सब तो वद हमले अत्वादिया ने पाकिस्तान वेश ही कीते ने पाकिस्तान दी कुफी अजेंसी फोज अते सियासी पार्टियां विच अत्वादी चत्थे बद्नियां लेई हमदर दिये पाकिस्तान विच अत्वादी पर्टी लेई सिखलाई हुन दिये असला मोहिया हुन्दाए अत्वादिया दे निशानिया दे शनाक ले इंदाद मिल दिये अत्वादिया दे पर्टी लेई जन्यत दे हूरा दे सुफने वेचन वाले पाकिस्तान वीच स्यासी सरपरस्ती हेट सरगर्म ने इना हालात विश मौझूदाओं हमलें अते प्रदानमंत्रियां दी मुलाकाप दे की माइने ने जम्मू विश अतबादी हमले अते न्यू यार्क विश संजोगत राश्ट दा इजलास इना दो मादा आपस विश एहम रिश्टा है जो अतबाद रहीं भी जुड़दा है गौांडी मुलक नार अमन रहीं भी जुड़दा है जो मुलक अपनी खुद मक्तियारी कायम रखन विश नाकाम जावे उस दा वादा अते दावा की माइने रखता है इना सारे मुद्याओं थे चर्चा करनली साडेना स्टूडियो विच हाजर ने इंदर जीत सिंग चड़दा जो साबका पारती सफीर ने परफैसर खालिद मुहमद जो राजनेती शाष्ट्री ने चरण जीत सिंग पनाग जो सेवा मुक्त मेजर जरनर ने जड़ा साब जड़ा ही हमला होया इदा जड़ा फ़ॉरी असर की होएगा ते चर्काली असर की होएगा खास और देते है जदों आप आँ इनों देखांगे जो सुन ज कतराश्च तुदा ऐचलास दोने बारा है उद्रे हवाली ना और ही असर ते जिड़ा ओ वाद्दी चांदे ने ओ एई है कि जिड़ी पीस प्रॉसेस असी कोशिश कर रहे हैं रिवाइब करन दी ओ ना होए उना दा एई हैं जिस तांगे साथे प्रदायन मंत्री ने किया है ओ पीस प्रॉसेस दे दुश्मन ने तो सानु ए समझना है कीः खमले हो रहां हैं उनादा की अबजेक्टीव है और उस अबजेक्टीव ने शी बडाना चेवाइब आहां या फ différentes करना ऑन दा भाब या प्रॉसेस प्रॉसेस नो ना चैलन द हुए साड़ा अबजेक्टिव है पीस प्रॉसेस नो चैलन द द हुए आईए छिश द यह मौका है, यह साइड लाइन जिसनों कहने नहीं, साइड लाइन ते वो मिलन गे, उन्हें ना मिलन जिसन के साड़ी आपोजेशन वाले कहा रहे हैं, मेरे ख्याले जिए बहुत पारी गलती होएगी, यह दुनिया जिए इंप्रेशन क्रियेट किता जाएगा, कि यह ते चा बादेश कहिए की, यह बहुत जुरूरी है, उस गल बादेश असी उन्होंगे समझाना, जो कर यह सी उन्हों टी ब्यू स्टूडियों से कह रहे हैं, यह मीडिया विच कह रहे हैं, उन्हानूं फेस टू फेस साड़े परदान मंत्री नुचाहिद है, कि उन्हादे परदा अन्दर होया है, तुसी की करना चाहोगे इस बारे? यह छोटा इंसिडेंट है, बड़ा मन्या जानता है, क्योंकि यह बहुत देरवादेते होया है, जो आदमी अपनी जान तेली ते लेके ऐस तरह दे हामले करता है, ओ हमेशा शुरूच काम्याब होंता है, यह दे विच् नुकसान जिनना होया है, वो शैद कट किता जा सकता सीगा, यह आम टेंडेंसी है कि लोका दी, कि जो दो तिन चार साल कुछ नहीं होंता, तो उनले अपनी सेक्यूरिटी लेवल डाउन हो जाना है, तो अगर सेक्यूरिटी लेवल प्राणे लेवल उच्छे तोरते होंती, तो हो सकता है, दो तिन इनना नुकसान ना होंता, और वो इननी तरकी ना कर सकते, दूसरी गहल है, यह दे विच साड़ी कमी की पाई गई, कि साड़ी कॉडिनेशन और रियक्शन नहीं है, जे पुलीस स्टेशन चामला होया है, खबर एक टैम ते एक दम सार्या नु पहुंचनी चाहिए थी, ते फौज दे कैम्प चे इनना नुकसान ना होंदा, मगर कॉडिनेशन है नहीं, सिंगल पॉइंट कॉंट्रोल है नहीं, नॉर्मल ट्रीका है कि जैसी उत्ते पास करता आई जी नू, आई जी, आई डी जी नू कोगा, डी जी फे पर्मेशन लेके फेर नॉर्थन कमांड उदा सुगा, एनने नू, एनने नू ओ दे नौ पहला आतवादी पहुंच गे, तो थोड़ी लैक्सिटी है, सिक्यूरिटी विच, बट हले भी नुकसान कट है, मेरे असाबनार, नुकसान होर जादा हो सक्दा सी, जी, ते कट भी किता जा सक्दा सी, येस, जड़ा दू जड़ा का लिए है कि एस विड़े अजलास हो रहा है, संजुक्त राश्ट रदा, उदे वारे तुसी की करना चाहूंगे, कि फौज दे पक्तों हो उननों काल बात करनी चाहिए आपस दे बेचे? बिलकुल करनी चाहिए और उननों ये कहना चाहिए है, कि छोटे प्रहा, एह हिंसा कटवा, दो तिन कटनावा हो याने, तुसी और तो अड़ी फौज, पाई तुसी नहीं कीता, तुसी आपने लाके चो रोकिया क्यों नहीं, और जे तुसी नहीं रोक सकते, तो अड़ी चक्ती तो बाहर है, प्रावा वो साननू थैंक्शन देओ, अशी दस किलोमेटर तक अंदर आके तो अड़े लाके चाहिए नहीं सद्धे कर लिये, जे ऐ साड़ा साथ देओ, अशी आगे तो अड़ी मदद तो अड़े लाकेच बंद करके देओं नहीं, जे, ठीक गल है, मैं तो अड़ी, ऐसे सवाल ना जामांगा चड़ा सापर, पर पहला है, खाले एक गल है कि भी पिछले दिना देविच, पेशे आवर देविच बहुत बद हमला है, इस हमले नो असी कमांतरी पदर दे ते उसकड़ी दा हिस्सा मनिये, जा हिंदोस्तान नो वक्ख करके मनिये, ते पाकिस्तान नो असी किमे समझे कि ओहो सारे नो नो वड़ी मारो दे दे पाई या जा उथों सारे नो वद आत बाद बाहर जा रहे हैं, दो चीजा मै कि नो कोई होंता है, तुसी देखो भी बासियात्रा देखो वाजपाई दी ते उस्ते बाद कार गिल, जिस वेले सी बासियात्रा शुरू किती कश्मीर दे विचे, ओसे दिन या ओना दिना दे विचे उत जड़ा हैगा, टूरिस्ट सेंटर दे उपर अटेक होया, कश्मीर हैं जेडियां के डेलिबरेटली ए चौनियां के पीस प्रोसेस जड़ा होगे ना तो रहें, इदर पहली चीज़ है, दूसरी चीज़े हैं, इनो उसी वक्ष करके नहीं देख सकते, ए जड़ा खिता है, पाकिस्तान दा, पाकिस्तान दिनाल एक बासे सेंटरल इशया जेड़ा तो पहले होगे, पहली चीज़े हैं, ओ लोग होगे किसी तरह आ दी वी दोस्ती जड़ी है ना होगे, ओना देख दमाग देख एब जाहने के एरां ते इंडिया दे पाइपलाइन या उप्लाइन देख किसे तरीके देख जा ना आ ओवे, ओना देख दमाग कि उत्यों ट्रेड जेड़ा हैगा सेंट्रल इशयनल शुरू करना चले एसे तरीके दे नाल ओ ये भी चौने हैं कि और ये दोना पास से हैं इंडिया ते विच भी है गया हैं पाकिस्तन दे विच भी हैं कुछ रेडिकल अईलिमेंट्स ऐसे हैं और आज तो नहीं हैं जटता अगर अपका निजवाज श्रीफ दी गल करिया है नवाज श्रीफ जिस विले पहला सत्ता दे विच आया से गा, उस विले भी उनने कोशिश किती कि रिलेशन जड़े हैं सुदारे जा, हून भी जिस विले इलेक्शन होया, इलेक्शन दे विच उनने किया कि इंडिया देनाल साड़ी, अस डेकलियर्ड होना दे मैनिफेस्टो सिगा कैसी इच्छे रिलेशन बनाओं दी कोशिश करें, मेरा ख्याल है किते तक वो खुद भी मजबूर होया है, क्यूंकि टेर्रिज्म पाकिस्तान दे विच इनना ज्यादा कैंसर वांगों फैल चुके हैं, और जड़ी आर्मी हैं, वो किसे भी तरीके दिनाल अपने मजबूर है अटի सार अट, क्या है का जो कोई मजबूर है थे दुजा वी मिलब होरनों संजीड की शाहा है、 चाहे गए संजीड की करन, चाहे मजबूरियां करन, कमक्रा जो फैसी इंहा हो करना है ठाय का थे किनक नक पर parse श्कार दो कर सकते यां, एक ताँ जदों उते दा एक वड़ा बंदा जड़ा लगातार अतबादा हमायद करदा है अंदुस्तान दी खिलाफत करदा है उन्हों एक वड़ा जलसा करन दिता जान दा गदाफी स्टेडियम दे बेच दूजा है जदों उन्हों दी जड़ी अपनी सरकार है पंजाब दी वड़ा जड़ी राकम हैं ओ दंदीया उन्हों पर अपकरी कमा लगा ज़ा जो भी अपने उतार में कम करना चाहूने ने देखो जिते तक state to state relations दा स्वाल है इंडिया ते पाकिस्तान दा जिज़ाफिकली इसी contiguus है और इसी एक दूसरे नो विशवे नहीं कर सकते जिज़ाफिकली इस करके आजनी कल नो सानू कोई ना कोई रस्ता तलब ना बढ़ना है इस खिते दे विचे शांती स्थापत करने वाज दे जिते तक सवाल है नवाज श्रीफ दा नवाज श्रीफ चाहे किना ही सिंसीर होगे लेकिन प्राइम निस्टर जिस वे ले भी मिल दे हैं United Nations दे विच सकती दे नाल कहनी चाही दिया है कि ये ज्यादा लंबे समय तक चलने वाली गाल नहीं है वी मस्ट कम टुगैदर कि ये टेरुरिजम दा जड़ा मैनिस फैले है इस खिते दे विचे एन उस्टेंप आउट करिए जी चड़ा सब पाकिस्तान दी खोफिया जानसी उत्ते दि आ जान वक्रियां जधे बन्दिया दे नाल कम करते ने उनना दी मदद करते ने पिशले दिना वी जमातव दावान वार्ण बड़ी रकम दे गई बना हाफव साई बड़े बड़े जल्से करते हैवाद। ऐड़ा सारे मसले ने कि ओठे या जड़े जड़े उदे दे अधा सब्सक्राइब करना चाहिए कि वही साड़े भी टर्रियरिजम है तो भी नीट सिंपथी मैं इस गल मंदर ते त्यार नहीं है अगर तूसी पर एता ताथ है कि साड़े खिते दे वेचे इस पूरे साउथ दखणिये एशिया दे वेचे सब तो बद हमले पाकिस्तान ची होने ठीक है अगर ताथ होते इनना ते आपने ते टेरोरिस्ट थे हमले हो रहे ने और दीना और तैर्री को आपरेड करन और टेरोरिस्स करने जगा जिसना ते तुसी किया है ओ ते उननों और माली माली मदद कर रहे ने और उनने ओपन ली हाफिस सही नों इजाज़त दे रहे हैं जो मर्जिय करो तो ओ ते हाले वी उत्थे एफिक्सेशन है कि साड़ा ते स्ट्रेडिजिक एसेट है ते साड़ी ऐसे ओ अतंक जड़ा साड़े खिलाफ हैं और ओ अतंक वाज़गा अमेरिका दे खिलाफ है अतंक वाद लिए जिक तुसी नहीं कैसे तुसी साड़े खिलाफ ना लड़ो उनना शेट घ्लाब लड़ने लो जि तो जब तक एह अपने टर्रिस कैंप्स नो बंक ना करन और जिसना दिदे स साइद नो खुल मिली उसनों रोक करना ते यह ते बाने ने के जी आसी वी विक्टम असी कदे इस गाल दे ओं जिस्टिफिकेशन नहीं मन सकदे के तुसी लगातार कई साला तो ऐसे तरजदे है कि ने जी दे विच नमिया कट ना माजूड जान दियाने जो बंदे आंदे कालो संजीदा नहीं सान जा कालों फेर सान होना ते शाक है आले तक उनना दी संजीदगी दा साड़कुल कोई एविडेंस नहीं है जिदो मैं जिस्तां की पहले किया जदो ये इलेक्ट होके आया सी अबनावाज शरीविया इलेक्शन दो पहले भी ओने टड़ी-कड़ी कह अबना रहा है कि मैं ते पीस चान आ इंडिया देना आज ऑ बलकुल मनया जा सकते हैं कि पाकिस्तान दी जडी सियासता होदे वीचे कम्यारी तबदिली है कि किसे पार्टी ने आपना जड़ा चोन आई ओ इस मुद्दे लड़िया किसी हिंदोस्तान आद अमन चोने आ जड और फिर जदो इन्वास शरी जदो इलेक्ट होके आया ते कई अतंक वादी ग्रुप्स ने इनसनों सपोर्ट कीता है और एक उननों इस अब्लिगेटिड टू देम और इसे तरह आर्मी ने मस्ट आफ डॉन ए रेड लाइन के बाई तू इत्व तक जा सकना है उस तो अगे न उन्हों खतरा है आयेसाई तो फाज जिस किसम नाड उते दी सरकार दे विच दखल अंदाजी कर दी है आयेस जिस तरीके नाड उन्हां दी विदेश नी तेनों तैय कर दी है तो जिस तरीके नाड अमरीकी डेड़ा पैसा उदा उते असर हैगा जिदी अपणी खुद मक्त पाकिस्तान दे विचे टेरुरिजम आउन तो भी पहला है। टेरुरिजम बेसिकली आया जिस विले तालिबान बने और तालिबान की ने मनाया है। वपस अपनु पत है। लेकिन एक ता जड़ी नार्कॉटिक्स, ड्रग्स, क्यूंके अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्ड एक सब तो वड़ा ड्रग प्रडूसर है, वर्ल्ड दे विचे। जिन्होंके गोल्डन क्रेसिंट क्या जाना है। ओना दा जड़ी ड्रग प्रडूसर है, ओना तालमेल आर्मी देनाल ते टेरुरिजम नो सपोर्ट करना उस मनी दे विचे। एक ओपन सीक्रिट है जिदे बरे उन सब नो पताएगा। जित्धे तक और्गीनिजिशिव जेडिय एगया इन्सीटुशन दे स्वाल हो दे विचे। पाकिस्तान देविचे। इंस्टीशन्स डेमोक्रेटिकली नर्चर नहीं होई पाकिस्तान देविचे। जिम्हें काशी अपने कंट्री दे जिचक लोकां दे आइस्पीरेशन दे विचों बार नहीं निकल दे और उन्होंनों इंपोज किता है जन्द है ओ जड़े हैं स्टेट वास्ते कदे भी फायदे मन्द नहीं हो सकते एद जिदे चको दो रही है ऐसे तरके पाकिस्तान दे जड़े इंस्टीटूशन्स हैं जड़े सारे जड़े इंस्टीटूशन्स हैं सारे जड़े आर्गॉनिजशन्स हैं वो सारी है मिलके टेरुरिसम नो अंदरों खटम करना और नेच्टरूरिसम खटम होएगा ता नेयचुली हो दा इंपक्ट जड़ा है ऑगा बार मेरा जड़ा सवाल है जोनत तहों खड़ा है कि एक जड़ा मुल्क है, जिदी खुदमक्तियारी दा जदों सवाल होंदा है, सर्फ उसे वेड़े हो सवाल ठोस रूपता रन करदा है, जदों हो हिंदोस्तान दे हवाले नगल कर देने, जदों उनने हिंदोस्तान लड़ाई करनी है, हिंदोस्तान लड़ाई करनी है, हिंदोस से तरीके रान नाल भी बॉर्डर पोरस है जिदी अपनी खुद मक्तियारी दे नहीं गल हो सकी अपने अंदर अपने ओहो अदार यांदा सदकार नहीं कर सके ते जदों हिंदुस्तान ओना वारे गल करेगा इन्हों कहाई आएगा कि साड़ी खुद मक्तियारी देविच दख देखाद मुलक है तो दी हैसियत जो दी तेओं कायम रहनी है हिंदोस्तान दी विच एही हिता है कि वेटर टांगनार जमूरी टांगनार चले तां उते भी हमन रहे है उसाड़े भी हख देवी हख देविचे खिते भी हख दोने बहसे खुशाली है क्योंकर एक डिवेलप् पावर स्टेट ग्रो कर दिया इट इस फ्रॉम दा कैपेबिलिटी कैपेस्ट्री अफ दे स्टेट तो मीट दा बेसिक नीट सब्सक्राइब हो जड़ी ताकत है ओ ते बंदूखदी नारी जो नहीं निकल दी पर बंदूखदी नारी जो गुर्बत निकल रही है अतवाद नि सारी हैं मुश्कलां बदूखदी नारी नारी जो लेकिन इस चीज नो राल मिलके पाकिस्तान नो फेला अपने अंदर उस तेवाद आले असर पहेगा जिए पहला अपने अंदर रो अतांकवाद नो कंट्रोल करने कोशिश कर रहा है ओ अगेंड डिपेंड कर दा है कि नव पाकिस्तानी फाज सारे नो वडे एक्स्टॉशनिस्ट है ओ पहला ता अपने मुलक को लो एक्स्टॉशन कर दिया है बंदोग ती पॉचना कि सानू एंदेसा डिफेंस वास्ते चायदा साड़ी आ सेलरी होवगी बाकियां दे जो मरजी होवे पोख नंग होवे सानू कोई परक नी पहनदा तो ली इनन पैसा डिफेंस वास्ते कायम रखनवास दे, अमरीका हर महीने साथ मिलियन डॉलर दे रहे है, यह नि मैं हराना, अर उत्थे दी फाटा दी सरकार है, इमरान खान होना ने कहता कि यह थो फाजा होटाई जा सबे, बट अमरीके ओ, नहीं और दे, अमरीकें तो पैसा लेना जरूरी है, तेस करके फाटा तरीका मिल गया है, नार्कॉटिक ट्रेड दा, उन जेड़े सियासियत दान ने, उन नवाज शरीश्प जी भी, अपनी प्रिंसिपल्स दे होते सूली ते चड़न वाला नहीं है, उनों जे गल बात अगे साधिना पता होगा, ते अपना पिछा देखके पता होगा, उनों यह भी डर है, कि जो मैं ज्यादा आगे बद गया, ते मैंनु शायद अमरीका जी रहना पैज़े बापस ना आउन देन, समझ गे, तो ऐस करके सानु कुछ भी ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए दी, यह सियासियत बोल चाल दा काम है, और यह मसला अगे बदा होना है, चाहे अगे सानु पहल करनी पर वे, जिमें बाजपाई जी ने अपने करके अपनी उना दी ओ गडबर दे मतावक बाद भी जाके इस्टैबलिश्मेंट शुरू कीती, तो यह ही मेरी राज़ता, यही तरीका है, दूसरी गल है कि पाकिस्तानी स्यासियत और पाकिस्तानी अवाम इना दोना नू रल के अपने इंटर्नल आतंक नू खतम करन दी कोशिश करनी चाहिए, छे परसेंट तो बद रैडिकल लोग नहीं है उते, और वो कुंट्रोल कीते जा सकते है, होन नमाचीफ अवामी स्टाफ लौना है, देखो किया जब बंदा चूणदा है, पिशले बंदे जिन चुणे आसी का मुशर्फ नो, बोने ता अपना नवाज शरीफ नो कड के परा ही मारे आसी, ते अगे, इस वारते हो चाहेगा की मुशर्फ वर्गा कोई ना हावी, तिलकुल, चड़ा साब जड़ा एक सुवाल है, जमिन पनाक स ते अधा मतलब है कि सिर्फ परदानमंत्री दे पदर दे गलबात काफी नहीं होर पदरां दे गलबात चाही दिया, किस किसम नहीं पहलकाद्मिया हो सकती है, इसी किस था कर सकते हैं, बैक चैनल सुच्छ ते हो रही है, जी, अवे फ्रम लाइम लाइट, हो ता जे तै ते हुना मेरे ख्याल नहीं ते डिरेक्ट लीक के से हो, साड़ा होर कोई चारा नहीं है, कि जी डिमोक्रेटिकली इलेक्टेट गवर्मेंट दा जड़ा है, उसना गल करिये, जी, और उसनों कही है, कि तो आपने जी प्रमिसेस कीते हैं, उनों दिलिवर कर, साड़े कोई को और जी सांग एक्सपेक्टेशन ज्यादा नहीं रखनी चाहिए दिया, लेकिन कोशिश हमेशा कर दी रहें का, जी, पनाक्सार, मेरा एक राय है, कि अपां पीपल टू पीपल कांटेक्ट, यानि अवाम टू अवाम कांटेक्ट बदाएए, जी, नवाज शरीफ दे नाल ग बला लो, ओ जथे लेके इंडिया ओन, एदरों साड़े भी जान, जिनना पीपल लोग टू लोग, अवाम टू अवाम कांटेक्ट बदेगा, ओ प्रेशर, पॉलिटिकल प्रेशर नौ जादा रहेगा, आतांक्रवाद देऊ, तुस्री सारे आज दी चर्चा शामल हुए, थोड़ा बहुत बहुत तानवाद, आतवाद बिना शक पेचीदा मसला है, कई थाइं कसूरवार अते पीड़त दी शनाखत इको है, जदों एहे शनाखत इको है, ता ए पता नहीं लगदा कि कदों किस नार गल हो रही है, इना पचीदा हलात विच कोई एक मंतर कम नहीं आ सकता, कूट नितीदा इस तों वड़ा इंतिहान नहीं हो सकता, नमस्कार, सच्विकाल, खुदा आफिस झाल